वहाँ है खुशी स्वर्ग में एक पापी है कि तौबा, यीशु मसीह का प्रचार किया, माफी और वह सुनाई कहानी की एक उड़ाऊ पुत्र का समर्थन करने के लिए अपने धर्मोपदेश डॉट यीशु मसीह का प्रचार किया, माफी और वह सुनाई कहानी की एक उड़ाऊ पुत्र का समर्थन करने के लिए अपने धर्मोपदेश। उड़ाऊ बेटे से विरासत में मिला जबकि उसके पिता अभी भी जिंदा था। वह सताया जब तक वे अपने पिता उसे अपने उत्तराधिकार। इस बीच लड़के को ले लिया अपने सभी धन के लिए एक विदेशी भूमि पर बहुतायत से उन्हें एक कम समय के भीतर। हालांकि वह अंततः एहसास हुआ कि उसकी गलतियों का फैसला किया और वापस घर आने के लिए। वह की मांग की अपने पिता की क्षमा और अपने पिता को अच्छी तरह से जवाब दिया। उसके पिता ने कहा, लाने के लिए बाहर सबसे अच्छा बागे और उस पर डाल दिया और पर एक अंगूठी रख दिया और उसके हाथ सैंडल अपने पैरों पर और लाने के लिए फैटेड बछड़ा यहाँ और मार और हमें खाने के लिए और मगन हो, क्योंकि मेरा यह पुत्र मर गया था, फिर जी गया है, वह खो गया था और पाया जाता है। और वे आनंद करने लगे। लूका पंद्रह बाईस चौबीस डॉट सबक, भगवान करेगा खुशी से माफ कर दो किसी भी पापी जो पश्चाताप से उसके पापों और बदल जाता है उसे करने के लिए। वास्तव में दोनों भगवान और अपने स्वर्गदूतों पहनेंगे उनके नृत्य जूते और वे आनंदित होगा के लिए साथी। यीशु ने कहा, मैं कहते हैं आपके लिए है कि इसी तरह वहां हो जाएगा और अधिक खुशी स्वर्ग में एक पापी अधिक जो पश्चाताप के साथ तुलना में निन्यानवे सिर्फ व्यक्तियों को जो की जरूरत नहीं पश्चाताप। लूका पंद्रह बजकर सात मिनट। प्रार्थना, प्रिय भगवान, मुझे पता है कि आप प्यार पापियों लेकिन आपसे नफरत है अपने पापों, इसलिए मैं निर्धारित कर रहा हूं करने के लिए त्यागना मेरे पापों और आपके लिए आते हैं। मैं के लिए माफी चाहता हूं सभी अपने अतीत की गलतियों को और मैं पश्चाताप से उन्हें पर अब से मैं जाएगा आपकी सेवा के साथ सब मेरे दिल और मेरे सभी शक्ति है। मैं अपना सर्वश्रेष्ठ करने के लिए आपकी आज्ञा का पालन निर्देश और आप कृपया है। कृपया लिखने में मेरा नाम जीवन की पुस्तक है और मुझे गिनती करने के लिए योग्य हिस्सा लेना अपने राज्य में के लिए मैं यीशु मसीह के नाम से मैं अनुरोध करता है। आमीन।